Hello everyone, welcome back to my new blog. तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग एकदम ठीक होंगे और ठंड को एंजॉय कर रहे होंगे। यहाँ तो बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है, यहाँ क्या हर जगह बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही होगी। मैं सारा काम ख़त्म हुआ है, काम जब तक करते रहोगे तब तक ठंड नहीं लगेगी, जैसे काम ख़त्म हो जाता है लगता है बहुत ज़्यादा ठंड है। मेरा काम सब कुछ हो गया है और आज बहुत काम करते करते लेट हो गया। दिन है शुक्रवार, तो अभी तो शायद सवा तीन बज रहे हैं, हाँ शायद नहीं सवा तीन ही बज रहे हैं, सवा तीन बज रहे हैं। तो उसके बाद अब मैं चल रही हूँ थोड़ा हाथ पैर सेकने के लिए, क्योंकि बच्चे बहुत परेशान करते हैं बाहर निकलने के लिए, तो उनको भी ले चलते हैं और बाहर थोड़ा सा आग जलाएंगे, इसी बहाने बैठेंगे। दिन में घर में घुसे घुसे एकदम बुरी सी भी होने लगती है, तो थोड़ा सा बाहर चलते हैं, आग जलाते हैं और आपको बाहर का मौसम दिखाते हैं। तो चलिए आप लोग मेरे साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
ये लग रहा है कि मैं सॉक्स ना जब तक पहनूँ तब तक लगता है मेरे पैर बहुत ठंडाते रहते हैं, तो मैं इनको पहन लूँगी तब जाके मुझे अच्छा लगेगा। इस समय ठंडी में बच्चों का बहुत ज़्यादा दिक्कत रहती है कि उनको तो बाहर भी निकलना है, उनको इतना आइडिया नहीं रहता है कि ठंड कितनी है, बाहर भी निकलते हैं और सर्दी लग जाती है। फिर उसके बाद डॉक्टर दिखाओ करो, ये जुकाम बहुत जल्दी बच्चों को पकड़ लेता है और हवा भी इतनी ठंडी चल रही है कि क्या बताया जाए। लेकिन उन लोगों को इतनी समझ नहीं होती है कि हवा चल रही है कि क्या है। तो चलो चलते हैं बाहर, आग जलाते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं बाहर का मौसम।
तो दोस्तों ये हमने आग जला ली और बाहर का मौसम देखिए, हम लोग आग सेक रहे हैं। बाहर का मौसम देखिए एकदम बादल बादल से लग रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि अभी भी बारिश हो जाएगी। दो तीन दिन से हमें लगा तीन चार दिन हो गया तब से बिल्कुल धूप की एक किरण भी नहीं देखने को मिली है। और बाकी ठंड तो बहुत ज़्यादा ही है और हम लोग बैठे हाथ सेक रहे हैं और <coughs> आग के पास बैठ जाओ तब तक उठने का मन ही नहीं करता, ऐसा लगता है थोड़ी देर बैठे रहो। हम और भाभी बैठे हैं, धुआं भी काफ़ी लग रहा है क्योंकि हवा चल रही है ठंडी ठंडी, तो जिधर भी घूमता है उधर धुआं लगने लगता है। बच्चे भी हाथ पर सेक रहे हैं। तब तक हम लोग वहाँ बैठे थे, तब तक आके ट्यूशन वाले सर सिवाय के, तो वो साढ़े पाँच सवा पाँच बज रहा है तो वो आ गए। और सच बताएं आज तो हमने बर्तन नहीं धुले थे क्योंकि आज इतना काम करने में लेट हो गया था, तो बर्तन हमने छोड़ दिए थे। हमने कहा मैं बर्तन बाद में कर लूँगी और बहुत ज़्यादा हाथ पैर वैसे भी बहुत ठंडे हो गए थे। तो अब मैं बर्तन धुल रही हूँ। बर्तन धुलने के बाद में मैं बनाऊँगी सर जी के लिए चाय, क्योंकि मैं इंतज़ार ही करती थी जब सर जी आएंगे मैं किचन में चाय बनाऊँगी और उसी टाइम मैं क्या करूँगी अपना बर्तन वगैरह धुल लूँगी। तो मैंने उनके लिए रख दी है चाय, अब उनको मैं चाय दे देती हूँ। तो मैं ये बता रही थी, एक टिप्स आप लोगों को दे रही हूँ कि शाम के टाइम आप क्या है कि रात में जो खाना बनाना है उसकी तैयारी पहले से कर लेनी चाहिए। और पहले से करने में क्या रहता है, हम लोग को आसानी हो जाती है।
और ये मैं तब तक शाम को जो मैं दीपक जलाती हूँ, वो मैंने दीपक जला दिया है। शाम के टाइम दोस्तों कभी भी बिस्तर में नहीं लेटना चाहिए, क्योंकि शाम को लेट जाओ ना तो आलस आ जाता है। जब आलस आ जाता है तो मन नहीं करता है भी कोई काम करने का, फिर लगता है थोड़ी देर और लेटे रहो, थोड़ी देर और लेटे रहो। तो मैं क्या करती हूँ, दिन में अगर मुझे लेटना होता है तो मैं एक दो बजे थोड़ी बहुत देर लेट भी लेती हूँ और रात शाम के टाइम में कभी भी बिस्तर में नहीं लेटती हूँ। बिस्तर में लेटने से क्या हो जाता है, आलस आता है, फिर लगता है कि अच्छा थोड़ी देर और लेट लो और उसके बाद काम कर लेंगे, बाद काम कर लेंगे, फिर जैसे निकलो तो वैसे ठंड बहुत ज़्यादा लगती है। और वैसे भी शाम को इतने सारे काम हो जाते हैं कि आप उनमें लग जाओगे तो आपको वैसे भी ठंड नहीं लगेगी। ऐसा होता है कि ठंड तो है, वो तो लगेगी ही, लेकिन उसको ना, हमें ना लगे इसका कुछ उपाय ढूंढना चाहिए। तो इसमें क्या करती हूँ, शाम को मैं क्या करती हूँ, इस समय इतनी हरी सब्जियाँ आनी, उनको अगर साफ़ करने लगोगे तो एक दो घंटे लग जाएंगे आपको आराम से। तो मैं क्या करती हूँ, अगले दिन के लिए मैं जो है सब्ज़ी तैयार कर लेती हूँ जो सुबह, क्योंकि इतनी जल्दी ड्यूटी जाती तो सुबह एकदम उठो इतना नहीं मन करता है सब कुछ करने का। तो मैं सब्जियाँ निकाल लेती हूँ, मटर वगैरह छील के रख लेती हूँ, पालक, सोया, मेथी, ये सब इस समय ऐसी सब्जियाँ हैं कि इनमें अगर आप बहुत आराम देखोगे इनमें भी बहुत टाइम लग जाता है। ये सब करते करते सच बताऊँ मुझे बहुत देर लगी, एक घंटा तो लग ही गया था। उसके बाद मुझे लगा पालक ज़्यादा रखी है तो पालक पकौड़ी बना ली जाए। तो फिर हमने क्या किया, पालक पकौड़ी, अब मेरा बेटा बोला नहीं मैं प्याज वाली खाऊंगा, तो मैंने सोचा पालक और प्याज में एक ही में मिक्स कर देती हूँ जिससे कि वो खा लेगा। तो मैं पालक हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, तो सबको ही पता होगा, तो इसलिए मैंने पालक डाल ली उसमें छोटी छोटी बारीक बारीक काट के, और उसके बाद मैंने उसमें प्याज भी डाल लिया। तो ऐसे करके मैंने पकौड़ी सब मैंने अभी तैयार करके रख लिया। कभी हस्बैंड ड्यूटी से आए नहीं हैं तो मैं किसके लिए बनाती, मैं सोच रही थी जब वो आ जाएंगे तो साथ साथ बना लेंगे, उनको आते आते सात बज ही जाता है। ये देखो दोस्तों, मैंने सुबह की तैयारी करके रख ली है, गाजर मटर और लहसुन वगैरह छील के रख दिया है। सुबह मैं जल्दी बन खाना मेरा क्या होगा कि मैं जल्दी से तैयार कर लूँगी। अब लगभग मेरा काम ऐसा वाला सब हो गया है। और एक टिप्स ये भी है कि अब जब आप अपना काम कर रहे हो तो आप हैवी कपड़े ना पहने, हैवी कपड़े पहनेंगे तो काम करते हुए नहीं बनता। इसलिए मैंने वुलन कुर्ती डाल रखी है और अब मैं इससे आराम से काम कर लेती हूँ, मुझे ठंड भी नहीं लगती और काम भी हो जाता है। और सब करने के बाद में मैं अब क्या करूँगी, मैं अपना हाथ सेकने जाऊँगी अब।
तो दोस्तों अब लग गई है बहुत ही ठंड, सब काम हो गया है मेरा पानी का। अब बाकी का काम हम बाद में करते हैं, तब तक सामने वाली आंटी ने आग जला रखी है। अब जाते हैं हाथ सेकते हैं, उसके बाद आप लोगों से मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।
तो दोस्तों ये बाहर जल रही थी आग, हमने हाथ सेके काम हो गया था बहुत ज़्यादा, तो हाथ ठंडे हो गए। तो हाथ सेकने के बाद मैं फिर तब तक अंदर आ गए, हस्बैंड आ गए, मैंने उनके लिए बनाई पकौड़ी, उनके लिए क्या सबके लिए बनाई पकौड़ी, बहुत ही टेस्टी बनी थी। आप लोग आ जाइए और खा ले आके।
बहुत ही चाय पकौड़ी बहुत टेस्टी लग रही थी। तो दोस्तों एक बात आपसे बोल रही थी, अगर वीडियो अच्छा लगा करे तो लाइक कर दिया करें। लाइक करने से क्या होता है, मोटिवेशन मिलता है कि हाँ मैंने कुछ किया जो आप लोगों को पसंद आया है। और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब और शेयर कर दिया करें। तो हम लोग पकौड़ी खा रहे हैं और ये खाते खाते हम लोग को बज गया है आठ। फिर दोस्तों उसके बाद टाइम हो गया था ज़्यादा, इसलिए हम लोगों ने कुछ डिनर नहीं बनाया था, जो रखा था उसी में हम लोगों ने मैनेज कर लिया था। फिर उसके बाद
हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो हम उठ गए हैं और तो काफ़ी देर पहले गए थे, अब कर रहे हैं किचन का काम, हस्बैंड का टिफ़िन तैयार कर रहे हैं, बच्चे भी सो रहे हैं। तो हम बना लेते हैं टिफ़िन, उसके बाद मिलते हैं आप लोगों से, तब तक के लिए बाय बाय।
तो हस्बैंड का टिफ़िन तैयार कर रही हूँ, आप लोगों से मिलती हूँ थोड़ी देर बाद।
हेलो दोस्तों, तो हस्बैंड जा चुके हैं ड्यूटी, अब हम करेंगे आगे का काम, किचन की क्लीनिंग करेंगे। देखिए आप लोग देख सकते हैं बहुत ज़्यादा सब उथल पुथल पड़ी है किचन में। अब इसकी करेंगे साफ़ सफाई और उसके बाद करेंगे आगे का काम। ब्लॉग हो गया बहुत लंबा, तो अब करते हैं इस ब्लॉग का यहीं पे एंड। आप लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।